Hello friends, welcome to my channel Arti lal ki duniya. तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं बहुत ही टेस्टी सी और बहुत ही इजी रेसिपी। तो जब कभी भी आपका रोटी सब्जी बनाने का मन ना हो तो ये रेसिपी मेरे कहने से ज़रूर ट्राई करिएगा। ये दोनों का काम करेगी और इतनी टेस्टी लगती है कि आप इसे बार-बार बनाना चाहेंगी। और चाय के साथ हो या snacks की तरह खाना हो, जब कभी भी छोटी-मोटी भूख लगी हो इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे डेढ़ कप के करीब आटा। यहाँ मैंने गेहूं का आटा लिया है, आप चाहे तो सिर्फ मैदे से बना लीजिए या फिर आधा मैदा और आधा आटा इस्तेमाल कर लीजिएगा। साथ में हम डालेंगे दो टेबल स्पून भर के देसी घी, टेस्ट के हिसाब से नमक, एक टीस्पून मंगरेल, एक टीस्पून अजवाइन हाथों से क्रश करके मैंने डाला है। और बस मोयन को अब अच्छे से मिक्स करेंगे और तैयार कर लेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने देसी घी का इस्तेमाल किया था, आप चाहे तो रिफाइंड का इस्तेमाल कर लीजिएगा। तो यहाँ देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका था, तो मैंने धीरे-धीरे करके थोड़ा सा पानी ऐड किया है और एक सॉफ्ट सा डो बना लिया है। तो डो बिल्कुल तैयार है और एकदम अच्छे से सॉफ्ट है। तो इसे ढककर पाँच मिनट रख देते हैं, तब तक फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े साइज़ का प्याज लिया है और इसे बीच में से कट करके चॉपर में डाल दिया है। साथ में ही तीन हरी मिर्च ली है। तो यहाँ मैंने चॉपर का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो हाथों से चॉप करके डाल लीजिएगा चॉपर से, क्योंकि बहुत ही जल्दी हो जाता है चॉप करना, इसलिए मैंने इसका इस्तेमाल कर लिया है। और फटाफट से अब हम इसे चॉप कर लेंगे। तो ये बहुत ही इजी रेसिपी है फ्रेंड, सिर्फ दस मिनट में बनने वाली। और सबसे ज़्यादा बात तो अच्छी ये है कि ये बहुत ही चटपटी सी लगती है खाने में। चाय के साथ खाइए या कभी भी छोटी-मोटी भूख में इसे खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ देखिए मैंने एक पैन को गरम किया था, उसमें एक टीस्पून तेल डाला है, एक टीस्पून जीरा, एक टीस्पून सौंफ डाला है, साथ में थोड़ा सा हींग, चॉप किया हुआ प्याज डाल दिया है। और अब अच्छे से इन्हें हम भून लेंगे एक मिनट के लिए। और अच्छे से जब इस पर कलर आ जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबल स्पून भर के बेसन। अब बेसन को भी हमें अच्छे से भून लेना है। यहाँ एक मिनट बेसन को भूनने में भी लगेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और बेसन जब अच्छा सा खुशबू देने लगे तब हम इसमें ऐड करेंगे बाकी के सारे मसाले। तो ये बेसिक मसाले हैं, जैसे नमक है, थोड़ा सा धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर है, गरम मसाला है, थोड़ा सा है भुना जीरा पाउडर और साथ में ही चाट मसाला है। सभी चीज़ों को फिर से एक बार मिक्स कर लेते हैं और आधे मिनट के लिए हम इसे फिर से भुनेंगे। और जब अच्छे से ये मिक्स हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। तो यहाँ पर मैंने चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो रेड चिली पाउडर डाल दीजिएगा। और अच्छे से इसे हमें फिर से मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए कितना फटाफट से इसका फिलिंग भी बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए गैस पर से इसे हटा लेते हैं। और इधर हमारा आटा भी रेस्ट कर चुका है पाँच मिनट। तो हम छोटा सा लोई का टुकड़ा लेंगे और इसे हमें kachori का शेप देना है। तो बस फटाफट से इसमें हम फिलिंग भरते हुए इसे kachori का शेप दे देते हैं। और इसी तरीके से हम बाकी की कचौड़ियों को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी बनने वाला ये नाश्ता और कितना टेस्टी लग रहा है ये अभी से ही। तो बस फटाफट से बन जाएगा, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। तो यहाँ मेरी सारी kachori बनकर तैयार है। तो यहाँ पर स्लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे हमें क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है और जब ये अच्छे से कलर में आ जाए तब हम इसे निकाल लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है और ऊपर से एकदम खस्ता भी लग रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, कितना यमी और कितना टेस्टी नाश्ता फटाफट से बनकर तैयार है और ऊपर से कितना खस्ता है और अंदर से एकदम सॉफ्ट और फीलिंग भी अच्छे तरीके से भरा हुआ है। तो देखिए लग रहा है ना इजी नाश्ता।
आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए ऐसी recipe के साथ अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।